हेलो दोस्तों नमर्शकार बहुत बहुत स्वागत है आपका नियो स्टडी प्लानेट में आज के वीडियो में आएए पढ़ते हैं इतिहास और इतिहास में जानते हैं दिल्ली सलतनत के बारे में दिल्ली सल्तनत से संबंधित कुछ महातोपोड क्वेशन आज हम लेकर आए हैं तो पूरा वीडियो ध्यान से देखेगा आए शुरू करते हैं आज का अपना महातोपोड वीडियो हमारा आज का पहला प्रशन है गजनी का वह प्रथम सासक जो खलीफाओं से सुल्तान की उपार इधारण कर सुल्तान कहलाने वाला सासक बना बिकल्प हैं सुबुक्तगीन, महमूद गजनवी, मुहम्मद गोरी या फिर अलप्तगीन तो जो सही उत्तर हो जाएगा बिकल्प भी हो जाएगा महमूद गजनवी आपको बता दे कि महमूद गजनवी ने 2020 से 1026 इसवी तक भारत पर 17 बार आक्रमण किया जिसमें सोमनात मंदिर पर जो आक्रमण 2026 में हुआ काफी मातोपोड है महमूद गजनवी का भारत पर आक्रमण करने का उद्य से लूट पाट कर धने का त्रित करना तथा मध्य एस यह में एक बड़े सामराज की अस्थापना करना था प्रसिद्ध, बिद्वान, अलबरूनी, महमूद गजनवी के आक्रमड के समय भारत आया था और उसने किताबुल हिंद नामक ग्रंथ लिखा ठीक है चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं अगला प्रस्ण है दिल्ली सल्तनत की दर्बारी भासा क्या थी? दिल्ली सल्तनत की दर्बारी भासा क्या थी? उर्दू, फार्सी, हिंदी या फिर अर्बी? क्या थी दर्बारी भासा दिल्ली सल्तनत की? तो सही उत्तर हो जाएगा दिकल्प भी फार्सी फार्सी जो है दिल्ली सल्तनत की दर्बारी भासा थी अगला प्रस्ण है आगरा नगर की अस्थापना किसके द्वारा की गई? फिरोज तुगलग, मुहम्मद बिन तुगलग, अलाओ दिन खेलजी या फिर सिकंदर लोदी? कौन सा विकल्प सही होगा? तो यहाँ पे जो सही विकल्प होगा विकल्प डी हो जाएगा सिकंदर लोदी, सिकंदर लोदी ने आगरा नगर की अस्थापना की थी सिकंदर लोदी के बारे में आप जान लेजे कि गजे सिकंदरी नामक भोमिमापने का एक पहमाना था वो भी सिकंदर लोदी ने ही जाद किया था गुल्रुखी नाम से कविताय लिखता था ये भी कभी कभी पूछा जाता है अगला प्रशन है दिल्ली सल्तनत का वह पहला सुल्तान जिसने अस्थाई सेना रखी थी कौन था अलाओ दिन खिल जी बलबन इल्टुतमिस या फिर मुहम्मद बिन तुगलक किसने रखी थी अस्थाई सेना पहली बार तो सही उत्तर हो जाएगा अलाओ दिन खिल जी यहाँ पे बिकल्प ए हमारा सही हो जाएगा अगला कोशन है मुहम्मद गोरी का संबंध किस वन्स से था मुहम्मद गोरी का संबंध किस वन्स से था या मिनी संस बनी गुलाम वन्स या फिर खिल जी वन्स किस वन से था मुहम्मद गोरी का संबंध तो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प भी संसब बनी ठीक है मुहम्मद गोरी ने भारत पर पहला आक्रमण 1175 इस्वी में किया मुल्तान पर मुहम्मद गोरी का प्रित्वी राज चौहान के साथ युद्ध काफी महतुपूड है जिसमें पहले प्रित्वी राज चौहान ने गोरी को तराइन के पहले युद्ध में हराया था फिर तरायन के दूसरी वद में गोरी ने प्रित्वीराज चौहान को हराया था अगला प्रशन है तैमूर के आक्रमड के बाद भारत में किस वंस का राज्या स्थापित हुआ लोदी वंस, सैयद वंस, तूगलक वंस या फिर खिलजी वंस तो यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प भी हो जाएगा सैयद वंस ये भी क्वेशन बनता है कि तैमूर ने भारत पर आक्रमड कब किया तो याद रखेगा 1398 वी में और उस समय किस का सासनकाल था नासुर दीन मेहमूद तुगलक का सासनकाल था जब तैमूर ने भारत पर आक्रमड किया ठीक है नेक्स्ट है निमनलखित में से किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार प्रदान किया अलाओ दिन खिलजी ने फिरोज तुगलक ने मुहम्मद बिन तुगलक ने या फिर सिरसाह सूरी ने कौन सा विकल्प सही होगा तो यहाँ पर जो विकल्ब सही होगा विकल्ब भी होगा फिरोज तुगलक फिरोज तुगलक ही वो सुल्तान था जिसने बिरोजगारों को रोजगार प्रदान किया अगला प्रसन है नालंदा विश्वविध्याले के बिनास का एक कारार था मुस्लिम, कुषाड, सीथियन या फिर मुगल कौन करार था नालंदा विश्विद्याले के विनास का तो यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा मुस्लिम चलिए नेक्ट ग्वेस्टन पर चलते हैं अगला प्रशन है किसने 40 तुर्की सरदारों को लेकर तुर्काने चहलगानी या 40 सा दल का गठन किया इलतुतमिस ने, बल्बन ने, मुहम्मद गोरी ने या फिर कुतबुद्दीन एबपनी तो कौन सा उत्तर सही होगा तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बिकल्ब ए इलतुतमिस ये भी क्वेशन बनता है कि 40 सा दल या फिर तुर्काने चहलगानी का अंत किसने किया तो अंत की बात आएगी तो यहाँ पे बल्बन सही उत्तर हो जाएगा दस हो क्वेशन है तुगलक नामा की रचना निमनलिखित में से किसने की दिकल्ब है अमीर खुसरो गुलबदन बेगम गया सुद्धिन तुगलक या फिर इसामी तो यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाएगा अमीर खुसरो हो जाएगा जिसको क्या कहते हैं तो ताए हिंद अगला क्वेशन है दिल्ली सल्तनत कावा कौन सा सुल्तान था जिसने सिजदा और पाबोस की प्रथा सुरू की बल्बन गया सुद्धिन तुगलक इल्दुत्मिस या फिर रजिया सुल्तान तो यहाँ पे जो सही उत्तर होगा विकल्प ए हो जाएगा बल्बन ने सुरू की थी सिजदा और पाबोस की प्रथा नेक्स्ट है दिल्ली सल्तनत का वह कौन सा सुल्तान था जिसने दोवाब के आर्थिक महातु को समझा पुद्दीन एबक ने इल्दुत्मिस ने अलाओ दिन खिलिजी ने या फिर मुहम्मद बिन तुग लगने काउन सा उत्तर चाही होगा तो यहाँ पी जो सही उत्तर हो जाएगा इल्दुत्मिस विकल्प बी यहाँ पे साही हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट है रजिया सुल्तान को सत्ता से हटाने में महत्तोपूर भूमिका किसने निभाई थी तुर्कों ने, अफगानों ने, मंगोलों ने या फिर अर्बों ने किसने निभाई थी महत्तोपूर भूमिका रजिया सुल्तान को सत्ता से सत्याचिवत करने का तो यहाँ पे जो सही उत्तर होगा विकल्प ए हो जाएगा तुर्कों ने रजिया सुल्तान को सत्ता चिवत यानी सत्ता से हटाने में महातो बोड भूम के निभाई थी किसने तुर्कों ने ठीक है अगला और आखरी प्रस्ण है इस वीडियो का सुल्तान बनने से पूर्व किसका नाम जाउना खा या फिर जूना खा था मुहम्मद गोरी का मुहम्मद बिन तुगल्प का बलबन का या फिर फिरोज तुगल्प का काउन सा विकल्प यहां पे सही होगा तो जूना खा या जौना खा किसका नाम था तो सही उत्तर हो जाएगा मुहम्मद बिन तुगलक बिकल्प भी यहाँ पे सही हो जाएगा तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही अगले वीडियो में एक नए टापिक के साथ आप से मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार और हाँ अगर आप मारे वीडियो पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें